येलो जी इस पे रंग डाला जा रहा है गाड़ी पे आप देख रहे हैं गाड़ी पेंट करने से पहले कितना गाड़ी को ढखना पड़ता है मास्किंग करने पड़ती है सार अपी पर लगाया हुआ है ये हमने और जान तो आप गए होगे पैचान भी गए होगे बाब आटो मोबाइल वरक्शोप बस काम चल रहा है और अभी इस पे शाइनिंग के लिए किलियर मारा जाएगा अभी आप फोल्ड करना दिखाऊंगा थोड़ देर में अब इसमें किलियर की तयारी हो रही है और अभी देखना भाई ओ दोस्तों देखते ही देखते यह पीस इतनी शाइनिंग मारेगा इतनी शाइनिंग मारेगा कि कभी आपना सोची भी नहीं होगी और फिर इसके बाद इस गाड़ी की कल रभिंग होगी और फिर यह कस्टोमर को दे दी जाएगी जेक के लिए बनाया जा रहा है यह बिल्कुल पानी की तरह होता है लिकुन जितना यह पानी की तरह होता है उसके लगने के बाद उतनी जबर्दस इसमें चमक भी आ जाती है कुछ ज्यादे गाड़ा माल है भाही है तो अच्छा बायो जैसे कि आप देख रहे हो आज हमारे पास जगह की थोड़ी दिक्कत है वरना एक टाइम ऐसा था कि हमारी बहुत बड़ी वरक्षब हुआ करती थी और यह दुख बार-बार याद करते रहते हैं हम परिशान होते हैं आप लोगों का प्यार दुआ रही तो य अब यह कारे करम चालू हो चुका है गाड़ी पिक के लिए मारने वाला तो आप आप देखी गहां कि क्या गया कर दो कि जादा लंबी हो जाएगी तो देरे देरे कट करकर दिखाता हूं आपको अब यह दूसरे पीस पर भी मार दिया है अब यह तीसरे पीस पर लगने जा रहा है अब यह तीन मिनिट की होने वाली है इसलिए थोड़ा फिर इस डोकना पड़ेगा अब यह देखिए जासे ऐसे किलियर लगता जा रहा है वैसी वैसी चमक आतीजार यह पीस में यह अब पहला हाथ मारा गया है अब इसके बाद दूसरा हाथ लगेगा उसमें चमक और ज्यादा बहतरी निकलेगी दिखाते हैं आपको दूसरे हाथ वाली वीडियो गी किरवय पर टिक्षा करें यहार आपको पहला है यहार यहार रहा है यह यहार है प्लादा करें आपको दूसरे वाले चुपर को एक कि अच्वर हैं वृ उव को रहा है यहांग एक लेहर आगी यहाँ पर लंबा मार दी थोड़े साथ तो लो भाईयो आज के लिए भी के लिए इतना काफी है जब यह पेंट हो जाएगी फिर मैं इसकी फोटो आपको दिखाऊंगा शेयर करूंगा आप मिलते हैं गाड़ी पेंट होने के बाद में बाद में